पीजी आई डेडियो डाइगनोसिस विभाक अस्थापना दिवस समारूप डेन ट्यूमर के सिती और प्रकरती का पता लगाने बेफंक्शनल एमाराई कारगार 24 घंटे एमर्जनसी मरीजू के लिए जाथ सुविदा उपलग ब्रेन ट्यूमर कई तरह के होते हैं किस तरह का ट्यूमर किस हद तक सर्जरी सफल रहेगी ये बता लगाने बेफंक्शनल एमाराई काफी कारगार है सर्जरी के बाद मरीजू को थेरपी दी जाती है आपको बता दे सर्जरी के बाद मरीचु को कीमो थेरपी दी जाती है जिससे दोबारा अशंका ट्यूमर होने की कम होती है फंक्शनल MI के जर्य दवा का कितना प्रभाव हो रहा है ये जानना संभव हो गया है संस्थान में MRI को इस्थापित करने वाले विभाग के पूर्व प्रमुप्रहे मेदानता के MRI निदेशक प्रोफेशर आरके गुपता ने बताया कि temporal brain tumor में नई विधा पर विशेश व्याख्यान संस्थान के radio diagnosis विभाग के 38 स्थापना दिवस पर देते हुए बताया कि brain tumor विभाग की किसी भी हिस्से में हो सकता है ट्यूमर की सही सिती जानने बिना सर्जरी संभव नहीं होती किस तक्नीक से सर्जरी करने है ये भी काफी हद तक tumor की स्थिती पर निर्भर करता है tumor cancer यूगत या समान है ये भी MRI spectroscopy से जानना संभव होता है cancer यूगत ट्यूमर है तो किस तरह का cancer ये भी जानना संभव होता है जिसके अधार पर इलाज की देशा तै की ज़ा सकती है विभाग के प्रमुख प्रोफेशर अर्चना कुपता ने बताया कि फ्री ट्रेसला की MRI स्थापित करने जो रहे हैं जिससे लक्षण आने से पहले ही शुरवाती दोर में विमारी को पकड़ना संभव होगा इस छमता से MRI करने पर काफी स्पश्ट इमेज मिलती है निदेशक प्रोफेशर आर की धीमान ने बताया कि हाई क्वाल्टी का सिटी स्कैन और एडवांस टेक्निक अल्टरा साउंड मर्शीन इस्थापित करने ज़ा रहे हैं इससे मरीजों को काफी फायदा होगा वरिष्ट तक नेकी अधिकारी सरोजवर्मा ने बताया कि 1986 में आजी के दिन पहला एक्सदे हुआ था जिसके बाद विभाग में लगातार सविधाय बढ़ती गई हम लोग 700 से अधिक मरीजों में विभिन रेडियो लॉजिकल परिक्षर कर रहे हैं जिसमें अल्टरा साउंड सिटी, स्कैन, अमराई, इंटर्वेशन, ट्रीटमेंट, डिजिटल, एंजियो, ग्राफी, सहीत कई जाच और इलाज कर रहे हैं